नमस्कार मित्रों, आज हम आपको भाई दूज की कहानी बताएँगे और भाई दूज के बारे में बताएँगे कि यह पर्व क्यों मनाया जाता है। भाई बहन के परस्पर प्रेम और स्नेह का प्रतीक भाई दूज का पावन त्योहार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया को दीपावली के बाद पूरे देश में मनाया जाता है। इस दिन बहनें अपने भाई को तिलक लगाकर उनके उज्जवल भविष्य और उनकी लंबी आयु की कामना करती हैं। इस पर्व को यम द्वितीय भी कहा जाता है। इसका मुख्य संबंध यम और उनकी बहन यमुना से है। इस त्योहार के पीछे यह भी माना जाता है कि यम देवता ने अपनी बहन यमुना जी को इसी दिन दर्शन दिए थे, जो काफ़ी समय से उनसे मिलने के लिए व्याकुल थी। अपने घर में भाई यम के आगमन पर यमुना जी ने प्रफुल्लित मन से उनकी आवभगत की। यम ने अपनी बहन के इस व्यवहार से प्रसन्न होकर वरदान दिया कि इस दिन भाई बहन दोनों यमुना में स्नान करेंगे, उनकी मुक्ति हो जाएगी। यही कारण है कि इस दिन यमुना नदी में भाई बहनों के साथ स्नान करने का महत्व बताया गया है। यमुना नदी के तट पर स्नान करने वालों की भीड़ भी इस दिन दिखाई दे सकती है। कहते हैं कि अपने भाई से यमी ने यह वचन भी लिया था कि जिस प्रकार आज के दिन उसका भाई यम उसके घर आया, हर भाई अपनी बहन के घर जाए, तभी से भाई बहन के मध्य भाई दूज का पर्व मनाया जाता है। एक कथा के अनुसार सूर्य भगवान की पत्नी संज्ञा देवी की दो संतानें हुई, पुत्र यमराज एवं पुत्री यमुना। एक बार संज्ञा देवी अपने पति सूर्य की किरणों को सहन न कर सकी और उत्तरी ध्रुव प्रदेश में छाया बनकर रहने चली गई। उनकी छाया में से ताप्ती नदी एवं शनिदेव जी का जन्म हुआ। छाया का व्यवहार यम व यमुना से विमाता जैसा था। इससे खिन्न होकर यम ने अपनी अलग यमपुरी बसाई। यमुना अपने भाई को यमपुरी में पापियों को दंडित करने का कार्य करते देख गोलोक चली गई। यम और यमुना काफ़ी समय तक अलग अलग रहे। यमुना जी ने कई बार अपने भाई यमराज को अपने घर आने का निमंत्रण दिया, परंतु यमराज यमुना के घर न आ सका। काफ़ी समय बीत जाने पर यम ने अपनी बहन यमुना से मिलने का मन बनाया और अपने दूतों को आदेश दिया कि पता लगाओ मेरी बहन यमुना कहाँ पर है। गोलोक में विश्राम घाट पर यम की यमुना से भेंट हुई। यमुना जी ने अपने भाई यमराज को देखकर हर्ष से फूली न समाई। उन्होंने हर्ष विभोर होकर अपने भाई का आदर सम्मान किया, उन्हें अनेक प्रकार के व्यंजन खिलाए। यम ने यमुना द्वारा दिए किए गए सत्कार से प्रभावित होकर यमुना जी को वर मांगने को कहा। उसने अपने भाई से कहा कि ये वह यह वर मांगना चाहती है कि मुझे ये वरदान दीजिए कि जो लोग आज के दिन यमुना नगरी में विश्राम घाट पर यमुना जी में स्नान करेंगे, अपनी बहन के घर भोजन करें, वो तुम्हारे लोक को ना जाएँ। यम ने यमुना जी के मुँह से ये शब्द सुनकर तथा अस्तु कहा। तभी से भाई दूज का त्योहार मनाया जाता है। आज जो भाई अपनी बहन से तिलक कराता है, बहन के घर का भोजन करता है और बहन उसका सच्चे मन से आदर सत्कार करती हैं, उन्हें यमपुरी का मुख नहीं देखना पड़ा। तभी से भाई दूज का त्योहार मनाया जाता है। अगर मित्रों आपको यह कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, स्टोरी को लाइक करें और शेयर करें। राधे राधे।